Doston aaj ki is video mein main aapko batane wala hoon aap Paytm ke BC agent kaise ban sakte hain, घर बैठे आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। अगर आप पेटीएम के BC agent बनते हैं तो आप पेटीएम के कस्टमर की फुल KYC कर सकते हैं और इसके अलावा दोस्तों आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे जो मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं कि आप पेटीएम के BC agent के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं और इसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और क्या क्या eligibility रहेगा ये भी आपको बताएंगे। और अगर दोस्तों आप पेटीएम के BC agent बन जाते हैं तो उसमें आपको कौन कौन सी सर्विसेज मिलेगी और इन सर्विसेज पर आपको कितना कमीशन मिलेगा, तो बने रहिए इस video में एंड तक। मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि पेटीएम के BC agent का जो एप्लीकेशन होता है पेटीएम का एटीएम, उसको आपको कैसे इस्तेमाल करना है, उसमें आपको कौन कौन सी सर्विसेज मिलेंगी और इन सर्विसेज पर आपको कितना कमीशन मिलेगा। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पेटीएम के BC agent बनने के लिए आपके पास क्या eligibility होनी चाहिए। जिस मोबाइल नंबर से आप पेटीएम के BC agent बनना चाहते हैं उसी मोबाइल नंबर से पहले ही आपका पेटीएम का कस्टमर अकाउंट होना चाहिए और वो कस्टमर अकाउंट आपका फुल KYC होना चाहिए एजेंट के माध्यम से, जिस पर आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड अटैच होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपका अभी तक फुल KYC नहीं है तो आपको फुल KYC करा लेना है, उसके बाद ही आपको ऑनलाइन अप्लाई करना। इसके अलावा दोस्तों आपका एक फिक्स शॉप होना चाहिए, कहीं भी आपका एक दुकान होना चाहिए। अगर आपका दुकान नहीं रहेगा दोस्तों तो आप ऑनबोर्डिंग नहीं करवा पाएंगे, आपका रिजेक्ट हो जाएगा। इसलिए आपका एक फिक्स शॉप होना चाहिए, चाहे आपका मोबाइल का दुकान हो या फिर आपका कंप्यूटर का दुकान, किसी भी चीज़ का आपका शॉप रहेगा तो ऑनबोर्डिंग हो जाएगा, वो आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका थर्ड eligibility है कि आपका एज 18 प्लस होना चाहिए, आपका एज जो है तो 18 से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इसमें आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट देने होंगे। तो डॉक्यूमेंट में दोस्तों सबसे पहला डॉक्यूमेंट है आधार कार्ड और आपका पैन कार्ड होना चाहिए और आपका पेटीएम में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो नंबर होना चाहिए और फुल KYC वाला नंबर होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपके पास बैंक डिटेल होनी चाहिए, आपको बैंक डिटेल आपको मैप कराना होगा। उसके बाद आपके पास एक फिक्स आउटलेट होना चाहिए। फिक्स आउटलेट जैसे मैंने पहले बता दिया है कि आपके पास फिक्स एक शॉप होना चाहिए। इतना दोस्तों आपके पास eligibility क्राइटेरिया रहेगा तभी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आप पेटीएम के BC agent बनने के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म की लिंक मिल जाएगी, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने paytm payment bank की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको अप्लाई करना पड़ेगा।
अप्लाई करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर वही डालना है जो आपका पेटीएम पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा और जिस पर आपका फुल KYC रहेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद आपको अपना फुल नेम डालना है, जो आपके आधार कार्ड में नाम रहेगा वही आधार नंबर डालना है। उसके बाद दोस्तों आपको बिजनेस एड्रेस डालना है। बिजनेस एड्रेस में आपका जहाँ पर शॉप रहेगा वो एड्रेस आपको डालना है, ना कि आपके आधार कार्ड का एड्रेस। उसके बाद आपको पिन कोड डालना है। पिन कोड आपका जो जहाँ पर आपका शॉप रहेगा वो वाला आपको पिन कोड डालना है। उसके बाद आपको स्टेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है do you have a fix outlet. अब यहाँ पर दोस्तों आपको नो नहीं करना है। अगर आप नो कर देंगे तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा फॉर्म। तो यहाँ पर आपको यस करना है कि आपके पास एक फिक्स आउटलेट है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि पहले से आपके पास किसी भी बैंक का कस्टमर सर्विस पॉइंट है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको नो करना है। अगर आप यस कर देंगे तो आप इस फॉर्म को सबमिट नहीं कर पाएंगे, तो आप पेटीएम के बीसी एजेंट नहीं बन पाएंगे। तो यहाँ पर आपको नो करके सबमिट कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सबमिट कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का स्क्रीन आए। यहाँ पर बोला जा रहा है कि paytm payment bank के बीसी एजेंट की जो टीम रहेगी वो आपको कांटेक्ट कर लेगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको 24 से 48 घंटे का इंतजार करना है। तो आपको paytm payment bank की तरफ से कॉल आएगा और आपसे कंफर्मेशन किया जाएगा। कंफर्मेशन होने के बाद आपके एरिया का जो पेटीएम एम्प्लॉय होगा वो आपके आउटलेट पर आकर आपका बीसी एजेंट का ऑनबोर्डिंग कर देगा, जिसके बाद आपका 24 से 48 घंटे पर आईडी एक्टिवेट हो जाएगा और इस आईडी का कोई चार्ज नहीं लगता है। ये आईडी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। इसके बाद दोस्तों जो एम्प्लॉय रहेगा वो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करेगा और वहां से आपको paytm agent का एप्लीकेशन मिलेगा। ये जो paytm agent का एप्लीकेशन होता है ये आपको प्ले स्टोर या फिर क्रोम ब्राउजर पर नहीं मिलेगा, ये आपको पेटीएम एम्प्लॉय की तरफ से ही मिलेगा। जब आपको आईडी मिल जाएगा तो आप देख सकते हैं पेटीएम का एटीएम, इस तरह का आपको एक एप्लीकेशन मिलेगा। यहाँ पर आपको अपना आईडी लॉगिन करना होगा। जैसे दोस्तों आप लॉगिन कर लेंगे तो कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने आएगा। सबसे ऊपर पेटीएम का एटीएम लिखा रहेगा और यहाँ पर आपका वैलेट शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों जो आप KYC करेंगे उसका यहाँ पर टास्क शो यहाँ पर शो हो जाएगा कि आपने कितना KYC किया है और कितने KYC आपने किया है, तो उसमें से कौन सा एक्टिव है और कितना आपने सबमिट किया है और कितना आपका रिजेक्ट है। अगर दोस्तों आप नॉर्मल KYC बस करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑनगोइंग टास्क पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको न्यू टास्क मिल जाएगा। यहाँ पर आपको न्यू टास्क पर जाना है। यहाँ पर आपको कस्टमर का मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ से आप KYC कर सकते हैं। पेटीएम अकाउंट की KYC कैसे करते हैं मैं इस पर एक अलग से वीडियो बनाया हूँ, उस वीडियो की लिंक पर्टिकुलर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपको KYC और सेविंग अकाउंट ओपन करना है, किसी का KYC करना है और साथ में सेविंग अकाउंट भी ओपन करना है, तो यहाँ पर आपको ये वाले ऑप्शन को चूज करना। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों कमीशन की बता दें तो यहाँ पर आपको 40 से 50 रुपये कमीशन मिलता है। अगर आप किसी की KYC करते हैं तो वहाँ पर आपको 40 से 50 रुपये तक कमीशन दिया जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फास्टैग का ऑप्शन मिलेगा, फास्टैग वाले ऑप्शन पर क्लिक, तो यहाँ पर आप किसी का नया फास्टैग इशू कर सकते हैं और जो फास्टैग इशू करेंगे उसका आप स्टेटस चेक कर सकते हैं।
यहाँ पे पर दोस्तों फास्टैग पर आपको पचास से सौ रुपये के बीच में कमीशन मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप डिपॉजिट कैश कर सकते हैं। डिपॉजिट कैश वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने वैलेट से डिपॉजिट करना हो। यहाँ पर आप किसी के पेटीएम के सेविंग अकाउंट और करेंट अकाउंट में कैश डिपॉजिट कर सकते हैं, या फिर आपको खुद के सेविंग अकाउंट में कैश डिपॉजिट करना है तो सेल्फ अकाउंट पर क्लिक करेंगे, या फिर आप बेनिफिशरी ऐड करके आप अकाउंट पर मनी सेंड करना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन चूज करेंगे अदर अकाउंट का। तो इस तरीके से आप किसी के खाते में कैश डिपॉजिट भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको विड्रॉल कैश का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप विड्रॉल कैश वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कस्टमर का क्यूआर कोड का ऑप्शन मिल जाएगा, बायोमेट्रिक का ऑप्शन मिल जाएगा और आईवीआर कॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप तीन तरीके से किसी के खाते से पैसे विड्रॉल कर सकते हैं। यहाँ पर आप बायोमेट्रिक के थ्रू भी किसी के खाते से पैसे विड्रॉल कर सकते हैं। यहाँ पर दस रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये के बीच में आप पैसे विड्रॉल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको बैंक की स्टेटमेंट देखने को मिल जाएगा। बैंक की स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप किसी के रजिस्टर्ड पेटीएम मोबाइल नंबर का स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको लेफ्ट साइड में थ्री लाइन मिलेगा, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। जैसे यहाँ पर आपका सेविंग अकाउंट मिल जाएगा, आपका आईएफएससी कोड मिल जाएगा, जो आपने ऑर्डर किए हैं उस ऑर्डर की लिस्ट आपको मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों जो आपने कमीशन अर्न किया है वो कमीशन की लिस्ट देख सकते हैं कि आपने कितना कमीशन अर्न किया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक सर्टिफिकेट भी मिलता है। यहाँ पर माई सर्टिफिकेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आपको पेटीएम की तरफ से आपको एक बीसी एजेंट का सर्टिफिकेट मिलेगा। यहाँ पर आपका नाम क्लैरिफाई किया जाएगा, बीसी एजेंट का आईडी लिखा रहेगा, आपका मोबाइल नंबर लिखा रहेगा। उसके बाद यहाँ पर वीपी डिस्ट्रीब्यूशन का सिग्नेचर रहेगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि अंकित अग्रवाल मेरे में डिस्ट्रीब्यूटर हैं, तो यहाँ पर उनका सिग्नेचर किया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप दो सब एजेंट भी बना सकते हैं। यहाँ पर आपको दो सब एजेंट बनाने का फैसिलिटी मिलेगा। यहाँ पर आप दो सब एजेंट बना सकते हैं। अगर आप सब एजेंट बना देंगे तो उनको आप अपना एप्लीकेशन शेयर कर सकते हैं। जितना सर्विस आपको मिलता है वही सर्विस आपके सब एजेंट को भी मिलेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप पेटीएम के बीसी एजेंट बनकर काफ़ी अच्छी इनकम कर सकते हैं। और यही दोस्तों ऑनलाइन प्रोसेस है, ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, उसके बाद आपको चौबीस से अड़तालीस घंटे में कॉल आएगा और उसके चौबीस से अड़तालीस घंटे में आपकी आईडी एक्टिवेट कर दी जाएगी। होप दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हो और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।